हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Education Consultant में, जहां मैं आपके लिए लेकर आता हूं एजुकेशन से संबंधित वीडियोस। दोस्तों, Subharti University के लिए अभी बहुत सारी आपकी क्वेरीज है जो आजकल मेरे को आ रही थी। सबसे पहली तो कॉमन क्वेरी है कि एग्ज़ाम का रिज़ल्ट कब आएगा। उसके बाद बहुत सारे ऐसे जिनके एग्ज़ाम ही प्रॉपर नहीं हुए या फिर आपको एडमिट कार्ड ही अब मिले हैं कि मई में आकर आपको एग्ज़ाम के एडमिट कार्ड मिले हैं जो कि जून अप्रैल में ख़त्म हो चुके हैं एग्ज़ाम। और लास्ट Subharti University की वेबसाइट काम नहीं कर रही है। तो उसी के लिए आज मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ, जिसमें कि कोशिश करूँगा आपको सारे के सारे सॉल्यूशन मैं आपको दे सकूँ। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि मैं आपके लिए और भी ज़्यादा वीडियोज़ आपको टाइम टाइम पर देता रहूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों कि आपका एग्ज़ाम की ही बात कर लेते हैं पहले कि कुछ ऐसे स्टूडेंट्स अभी भी हैं जिनको यूनिवर्सिटी से एनरोलमेंट तक नहीं मिले हैं और यूनिवर्सिटी में अभी ये है कि लॉकडाउन है जिस वजह से बंद है और उनको अभी कुछ भी नहीं पता है कि वो प्रमोट किए जाएंगे या क्या होगा। तो जो स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको अभी तक भी उनका एनरोलमेंट नहीं मिले हैं, उनके लिए ये है कि उनको 17 अप्रैल तक जो लॉकडाउन बढ़ाया गया है और हो सकता है अगर आगे बढ़ाया गया तो जब तक लॉकडाउन रहेगा उसी टाइम पीरियड में आपको वेट करना होगा। और जल्द से जल्द आपको एनरोलमेंट अभी इशू हो रहे हैं वैसे तो, और जो नहीं हुए हैं उनके जल्दी से जल्दी हो जाएंगे। फिर सेकंड बात करते हैं, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनके कि ये है कि 17 अप्रैल को एग्ज़ाम ख़त्म हो चुके थे, लेकिन उनके पास एनरोलमेंट नंबर या फिर एडमिट कार्ड ही अब आया है, यानी कि 1 से 10 मई के बीच में आया है। तो उनको बहुत सारी क्वेरीज़ है कि आपका किस तरीके से होगा, कि आपको प्रमोट किया जाएगा, क्या कैसे होगा। तो आपको ना तो प्रमोट किया जाएगा, ना ही आपको कुछ ऐसा है कि आपका बैकडेट होगा। सिर्फ आपका एडमिट कार्ड के अकॉर्डिंग आप अपने सेंटर से या एजेंट से या जो कंसल्टेंट है जहाँ से भी आपने एडमिशन लिया है, आप वहाँ से ओ एम आर शीट अपने ले सकते हैं और उसको एग्ज़ाम को प्रॉपर करके डेट उसी तरह से अकॉर्डिंग आपके एडमिट कार्ड के अकॉर्डिंग डालकर आप डालिएगा, तो जो रिज़ल्ट है, रिज़ल्ट आपका सभी के साथ अपडेट हो जाएगा। और बहुत सारे होते हैं कि जो मेरे से पूछे हैं कि जो अभी एग्ज़ाम हुए, यानी कि इकतीस मार्च से जो एग्ज़ाम शुरू हुए थे और सत्रह अप्रैल को ख़त्म हुए थे, उसके लिए पूछते हैं कि हमारा रिज़ल्ट कब आएगा। तो आपको बताना चाहूँगा कि अभी रिज़ल्ट का कोई अपडेट नहीं होगा, क्योंकि अभी तक जो आपने आंसर शीट, जैसे आपने किसी भी सेंटर से अगर एडमिशन लिया था तो जो आपकी आंसर शीट है वो भी अभी हो सकता है कि यूनिवर्सिटी तक पहुंची ही ना हो। और उसका सीधा सा रीज़न है कि लॉकडाउन है, सब बंद पड़ा हुआ है, तो जब तक वो सब ओपन नहीं होगा तब तक आपकी आंसर शीट यूनिवर्सिटी नहीं पहुंचेगी। जब तक आपकी आंसर शीट यूनिवर्सिटी नहीं जाएगी तब तक आपका कुछ भी रिज़ल्ट आना इम्पॉसिबल है। और लास्ट जो अभी आजकल बहुत ज़्यादा आ रहा है कि सर वेबसाइट वर्क नहीं कर रही है, वेबसाइट वर्क नहीं कर रही है, तो हाँ, Subharti University की वेबसाइट अभी वर्क नहीं कर रही है और हमेशा सिर्फ ये होता है जब आप Subharti D D E dot com पर जाते हैं तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा टाइम लेती है और टाइम लेने के बाद फिर टाइम आउट आ जाता है और वेबसाइट वर्क नहीं कर रही है। तो उसके लिए आपको बताना चाहूँगा कि इसी वीडियो में मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक डाल दिया है जिसमें जाकर आप अपना लॉगिन डिटेल या आपको अगर कुछ भी चेक करना है तो आप चेक कर सकते हैं और अपनी जो भी वेरिफिकेशन आप ऑनलाइन करना चाहते हो आप कर सकते हैं। तो उम्मीद करूँगा आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर अभी भी आपको कोई इंक्वायरी है तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं उसका आपको रिप्लाई कर दूँगा।